करते हैं। सालों तक पेमेंट लंबित रहती है केरला में। यहाँ मोदी जी ने तीन दिन का एक स्टिप्यूलेटेड टाइम पीरियड दिया है कि हमारे भगवान, हमारे अन्नदाता को कोई परेशान नहीं कर सके। तीन दिन के अंदर उसकी पेमेंट हो जानी चाहिए। केरल सरकार इस कानून को क्यों रद्द करवाना चाहती है और क्यों ऐसा चाहती है कि उनके जो कोट अनकोट उनके कार्यकर्ता है, जो प्राइवेट एंटिटीज के रूप में प्रोडक्ट्स खरीद रहे हैं, उनको बढ़ावा मिले? इस पर जवाब दे। केरल में मंडी को विपान्नी कहते हैं। आप आज जाके देखिए, ये जो विपन्नी होते हैं, जहाँ पर ये प्राइवेट एंटिटी खरीद बिक्री करते हैं, किसकी कंट्रोल इन विपन्नी पर है, आपको मालूम पड़ेगा। पूरी तरह से उनके खुद के कार्यकर्ता वहाँ बैठे हुए हैं। दूसरा राज्य जिसके विषय में आज हम बात करने वाले हैं वो है त्रिपुरा। बंधुगण, आप जानते हैं 25 वर्षों तक 1993 से 2018 तक, अभी 2018 18 तक त्रिपुरा में वामपंथ की सरकार रही है। और मुझे बोलते हुए खेद हो रहा है, दुख हो रहा है, and just look at the dire hypocrisy of the left parties. आपको जान के आश्चर्य होगा कि त्रिपुरा में इन 25 वर्षों तक कोई भी एमएसपी नहीं था। मिनिमम सपोर्ट प्राइस की आज हम बात कर रहे हैं कि त्रिपुरा एकमात्र ऐसा राज्य था, 25 वर्षों तक वामपंथ के अंतर्गत त्रिपुरा एकमात्र राज्य था जहाँ पर एमएसपी लागू नहीं होती थी, न्यूनतम समर्थन मूल्य किसान को नहीं दिया जाता था। और आज ये तमाम वामपंथी लीडर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, ये किसान के हितैषी बने हुए हैं। 25 वर्षों तक आप त्रिपुरा के किसान को लूटते रहे और ये तो शुक्र है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब 2018 में त्रिपुरा में आई तो सबसे पहला काम जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने त्रिपुरा में किया वो है प्रोक्योरमेंट ऑफ पैडी। किस प्रकार से जो धान है, धान की प्रोक्योरमेंट में मैं आपको बता दूँ 48,716 मैट्रिक टन ये प्रोक्योरमेंट किया धान का 27,735 किसानों से, और जो कुल खर्च इसमें हुआ वो 86.65 करोड़ रुपया का। ये बीजेपी की सरकार जब सरकार में आई त्रिपुरा में तो पहला काम ये बीजेपी की सरकार ने किया। और तो और त्रिपुरा में हायर मिलिंग चार्ज होने के बावजूद जो एडिशनल एक्सपेंस बियर करना पड़ता है, यह भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने त्रिपुरा में बियर किया, जो कि लगभग 6 करोड़ रुपए का था। जो किसान पहले त्रिपुरा में वामपंथ के अंतर्गत अपने चावल को 10 से 12 रुपए प्रति केजी बेचता था, वही अब भाजपा के शासन में 18.5 रुपया प्रति केजी बेच रहा है। तो आप बताइए, कल्याण किसके युग में हो रहा है? वामपंथ के युग में कल्याण हुआ था या हमारे युग में हो रहा है? आपको जान के आश्चर्य होगा, जब वामपंथ का सत्ता केरल में था तो लगभग 2017-18 में जो एग्रीकल्चरल ग्रोथ रेट था त्रिपुरा में, वो छह दशमलव चार प्रतिशत था, मात्र छह दशमलव चार प्रतिशत। अब भारतीय जनता पार्टी की सत्ता त्रिपुरा में है, टू कंसेक्यूटिव ईयर्स 2018-19 और वर्तमान का 2019-20, इसमें आपको जान के खुशी होगी कि एग्रीकल्चरल ग्रोथ रेट 13.5 परसेंटेज है। जहां जहां वामपंथ रहा है वहां वहां किसानी डूबी है, वहां वहां किसान पर अत्याचार हुआ है, और जब जब भाजपा आई है किसान आगे बढ़ी है। The idiom in English is wherever there is left there is nothing left of economy. ये बिल्कुल सही है, जहां भी लेफ्ट होती है वहां इकोनॉमी की, वहां किसानों का कुछ भी बचता नहीं है, सब कुछ समाप्त हो जाता है। बंधुगण, मैंने कहा तीन राज्य, हमने केरल की गाथा सुनी, हमने त्रिपुरा में वामपंथ की लूट की कहानी सुनी। अब जो तीसरा राज्य है, महत्वपूर्ण राज्य है, वो है बंगाल का। बंगाल में आप जानते हैं लेफ्ट और लेफ्ट के बाद तृणमूल का शासन किस प्रकार से किसानों के लिए घातक रहा है। देखिए, लेफ्ट के समय जो एपीएमसी एक्ट लेफ्ट ने बनाया था बंगाल में, वो केवल और केवल पैसा उगाने के लिए बनाया गया था। और मैं आपको बहुत महत्वपूर्ण एक जानकारी देता हूं कि ये जो मंडियां तो थी, मगर मंडी तक पहुंचने से पहले टोल, टोल जो टोल गेट्स बनते हैं, वैसे उन्होंने नकली टोल गेट बनाया हुआ था जिसका नाम नाकाबंदी कहा जाता है। नाकाबंदी करके वहां टोला चार्ज, जिसके विषय में अभी आदरणीय अमित शाह जी ने और आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने बताया, वही पद्धति अभी तक कंटिन्यू किए हुए थे ममता बनर्जी ने। टोला चार्ज लेके, टोला फीस लेके फार्मर जो है वो अपने प्रोड्यूस को बेचा करता था, वो अपने उत्पाद को बेचता था। कहीं ना कहीं एपीएमसी एक्ट का दुर्व्यवहार टीएमसी की सरकार और उससे पहले लेफ्ट ने किया हुआ है। बंगाल में एक खासियत है, वहां के मौसम के कारण वहां आलू का उत्पाद बहुत अधिक है और ये आलू के उत्पाद के कारण जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है, खास करके पेप्सी की लेज और अंकल चिप्स के लिए, उसका अधिकांश जो उत्पाद होता है और जो करार हुआ है वो बंगाल में हुआ है। लगभग ग्यारह हजार ऐसे किसान हैं जिन्होंने ये करार किया हुआ है और ये जो पूरा बिजनेस है वहां पोटैटोज का और एक कंपनी को लेकर, वो लगभग 9,500 करोड़ का है। तो ये आपने जब ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग किया तो वामपंथ के समय में किया था ये, उस समय ये ठीक था। हमने जब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात की तो वामपंथ को ये प्राइवेट एंटिटी के हाथ में किसानों को बेचने के तरह लगता है। आप जब प्राइवेट एंटिटी को बुलाकर लाते हैं, वहां इतना बड़ा कारोबार करने की चेष्टा करते हैं तो वो ठीक है, मगर जब हम कहते हैं कि केवल पोटैटो नहीं बाकी लोग भी करार कर सकते हैं, तब आप उस पर उंगली उठाते हैं। बंधुगण, सबसे बड़ी बात है कि जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है, उन्होंने 2009 में एपीएमसी एक्ट में अमेंडमेंट करके जो एमएनसीज हैं उनको और ये जो प्राइवेट एंटिटीज हैं इनको उन्होंने एंट्री दी थी फ्री मार्केट में। तो ये जो कम्युनिस्ट आज कह रहे हैं कि प्राइवेट एंटिटी नहीं घुसना चाहिए, ये इनकी हिपोक्रेसी और इनके दोगलेपन को दर्शाता है। और आश्चर्य की बात है, ये जो अमेंडमेंट आपने एपीएमसी कानून में किया था 2009 में, उस समय आपने कोई प्रावधान नहीं रखा था कि स्टिपुलेटेड टाइम पीरियड के अंदर पेमेंट होना चाहिए। हमने जो सेंट्रल कानून रखा है उसमें हमने यही करार का क्लॉज रखा है, प्लस हमने ऐड किया है कि तीन दिनों के अंदर पेमेंट हो जाना चाहिए। इसमें आपत्ति क्यों है? अगर पोटैटो ग्रोअर्स को, जो आलू उत्पादक हैं, उनको तीन दिनों के अंदर उनकी पेमेंट मिल जाएगा, उनकी भुगतान हो जाएगी, उनका जीवन सुधर जाएगा, तो आपको क्या परेशानी है? बंधुगण, बंगाल में अभी की परिस्थिति तो आप जानते ही हैं। आज ममता जी के कुछ जो कार्यकर्ता हैं वे किसानों से मिलने गए थे, किंतु पीएम किसान निधि अभी 18,000 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री मोदी जी रिलीज करेंगे, डायरेक्टली 9 करोड़ फार्मर्स के अकाउंट में जाएगा डीबीटी के माध्यम से। मगर पीएम किसान निधि को लेकर जिस प्रकार की राजनीति ममता बनर्जी कर रही है, वो कह रही है पैसा डायरेक्टली मत भेजिए, आप पैसा हमें दे दीजिए, हमारे ट्रेजरी में दे दीजिए, अब मैं बांटूंगी किसको बांटना है किसको नहीं बांटना है। मतलब आप एक इलेक्शन फंड क्रिएट करना चाहते हैं। जहां तक बंगाल का सवाल है, यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि Bengal has only travelled from the frying pan to the fire. पहले फ्राइंग पैन के ऊपर थी कम्युनिस्ट सरकार और अब वो आग में आके गिर चुकी है तृणमूल कांग्रेस के अंतर्गत। जहां तक वामपंथियों के कुछ ऑर्गेनाइजेशंस को एक्सपोज करने की बात है, मैं दो विषयों को यहां रखूंगा। एक न्यूज़पेपर आर्टिकल लेके आया हूं मैं, एक बहुत ही प्रचलित और प्रसिद्ध न्यूज़पेपर है, अंग्रेजी डेली है ये, मैं नाम नहीं लूंगा मगर आप देख लीजिएगा। उसका हेडिंग है, अभी 13 दिसंबर को यह आर्टिकल छपा था इसी माह में, changed list, how protesting farmers shifted demands in the space of a month. पहली बात मैं एक कावियाट के साथ बोल दूं, मैं फार्मर्स के ऊपर अटैक नहीं कर रहा हूं, वो हमारे अन्नदाता हैं, वो हमारे भगवान हैं। मैं कुछ संगठनों पर यहां प्रश्न उठाने वाला हूं। देखिए, इस आर्टिकल में उस अंग्रेजी डेली ने एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया है और मैं आपको वो पेपर भी दिखाता हूं। उस अंग्रेजी डेली ने एक चिट्ठी दिखाया है। 13 नवंबर 2020 को एक चिट्ठी तोमर जी को दी गई जो कि डिमांड था। छह डिमांड्स रखे गए थे एक किसान ऑर्गेनाइजेशन द्वारा।
उसका छठवां डिमांड क्या था वो मैं पढ़ देता हूं। Withdraw all cases against the farmer leaders all over India, intellectuals, poets, lawyers, writers and human and democratic right activists. Those who have been jailed in false cases should be released. तो ये छठवां जो डिमांड था, पांच डिमांड तो चलिए किसान से संबंधित है, मगर जो छठवां डिमांड है, पोएट को रिलीज कर दीजिए। कौन है ये पोएट? कौन सा किसान पोएट है जिसको भारतीय जनता पार्टी में जेल में रखा है? कौन है? आप याद करिए, 9 तारीख को ह्यूमन राइट्स डे पर कुछ पोस्टर्स आए थे, उमर खालिद को रिहा करो, शरजील इमाम के पक्ष में। कौन है ये पोएट? मैं आज खुल के बताता हूं कौन है ये पोएट, मैं नाम तो नहीं लूंगा, मगर ऐसी भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके जो फाउंडर्स हैं, मैं उन फाउंडर्स के कुछ के नाम लेता हूं। एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके फाउंडर ने पीडीएफआई अर्थात People's Democratic Front of India बनाया था। ये पीडीएफआई क्या है? ये पीडीएफआई एक माओइस्ट संस्था है जिसको 2009 में कांग्रेस पार्टी ने यूएपीए के अंतर्गत कि यह आतंकवाद से सम्मिलित है ऐसा कह के कांग्रेस ने बैन किया था। हमने बैन नहीं किया था, कांग्रेस ने बैन किया था। इसके बहुत सारे फाउंडर्स हैं, कुछ फाउंडर्स में से Varavara Rao, Medha Patkar, S A R Gilani यह भी शामिल है और आज वो ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव है। तो आप खुद बताइए, अगर ऐसे लोग हैं जो वामपंथी विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए पोएट को रिलीज कर दो, कौन है पोएट? हम भी जानते हैं, इतने मूर्ख तो हम नहीं हैं। वरवरा राव को रिलीज करा, करवाना आप चाहते हैं, ये वरवरा राव को हमने जेल में डाला है, कोर्ट के माध्यम से वो जेल गए हैं, अपनी करनी के कारण जेल गए हैं। इसलिए किसान, उसका तो दायित्व है, उसका अधिकार है कि वो अपने लिए एक लोकतांत्रिक देश में बिल्कुल संघर्ष कर सकता है और सरकार बातचीत भी कर रही है, आगे भी करेगी, किंतु हम सबको सावधान रहना है कि कुछ ऐसे अवांछित तत्व और खास करके वामपंथी तत्व जो किसानों के बीच किसान बन के घुस गए हैं, उनसे देश को सावधान रहने की आवश्यकता है, वरना वो अपने एजेंडे को चलाएंगे और किसान के जो मुख्य बिंदु हैं उसे भटकाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बंधुगण। आप, अ, कोई सवाल हो तो जरूर पूछें।
सर,
यस, बताइए।
हाँ, राहुल गांधी जो है ग्यारह हजार किसानों का हस्ताक्षर लेकर के कल राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मिल रहे हैं।
अच्छा, वो गोवा से आ गए हैं क्या? <laughs> लास्ट जब सुना था गोवा में थे का लिया, ठीक है, मिलने दीजिए, मगर राहुल गांधी जी को आप बताइए पूरा कि राहुल जी, आपने जो मैनिफेस्टो 2019 का है आपने क्यों नहीं पढ़ा है? अपना ही मैनिफेस्टो नहीं पढ़े। 2019 में यही वो कांग्रेस पार्टी है जिसने कहा था, अंग्रेजी में कहा था, वो सोचते हैं हम लोग कोई अंग्रेजी नहीं पढ़ेंगे, अंग्रेजी में कहा था if we come to power in 2019 in the Lok Sabha we will repeal the APMC act, इसको हटा देंगे, पूरी तरह से हटा देंगे कह रहे थे। आप याद करिए किस प्रकार 2019 के चुनाव से पहले इन्होंने अपने राज्यों में जो फल होते हैं, जो पेरिशेबल प्रोडक्ट्स होते हैं, जो सब्जियाँ होती हैं, उसको एपीएमसी कानून से, एपीएमसी एक्ट से, उसके दायरे से बाहर रखा था। एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट को लेकर 2019 के ही घोषणा पत्र में स्पष्टतः कहा गया था कि जो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट है, ये this is a law of dark ages और हम इसको रिपील कर देंगे, इसको हटा देंगे। आज अरे उन्हीं के समय याद करिए, इन सभी लोगों ने रिकमेंडेशन दिया था। ये जो चीफ मिनिस्टर्स का वर्किंग ग्रुप बना था जिसमें भूपेंद्र हुड्डा जी उसके अध्यक्ष थे, उन्होंने खुद ये रिकमेंडेशन दिया था। शरद पवार जी कृषि मंत्री थे उनके समय, शरद पवार जी ने चिट्ठी लिखा था। आप लोगों ने वो चिट्ठी दिखाया 2010 का, 2011 का, जहाँ तमाम मुख्यमंत्रियों को शरद पवार जी ने चिट्ठी लिखकर यह कहा था कि अब प्राइवेट एंटिटीज को एंटर करने दीजिए, मार्केट को खोलिए, उसे लिबरलाइज करिए। तो ये राहुल गांधी जी ये घर में बैठ के हस्ताक्षर करने से आंदोलन नहीं होता है। जो आप कह रहे थे आज आप उससे पलट रहे हैं, ये आपकी डबल स्पीक और हिपोक्रेसी को दर्शाती है। और वैसे भी राहुल गांधी को देश में कोई सीरियसली लेता नहीं है। पहले आप उनको बोलिए वो बिल पढ़ें।
एक सवाल ममता बनर्जी पे है। आप किसानों के आप के लिए पैसा प्रधानमंत्री मोदी भेजेंगे, लेकिन अभी अब ममता बनर्जी ने ऐलान किया है कि दस दस हजार रुपये मदरसा और नॉर्मल जो स्कूल में पढ़ते हैं उनको उनके अकाउंट में ममता बनर्जी भी अपनी तरफ से भेजेंगी चुनाव से पहले।
नहीं, देखिए, जहाँ तक ममता बनर्जी जी का सवाल है, वो तो थ्री एम लेकर आई थी, मां माटी मानुष, अब वो थ्री टी बन गई है, तुष्टिकरण, तोलाबाजी और जो वहाँ पर बहुत लड़ाई हो रही है, हमारे कार्यकर्ताओं को मारा जा रहा है, तो ये जो तुष्टिकरण की राजनीति है इससे कुछ नहीं होने वाला है। ममता बनर्जी जी पहले भी मदरसा को फेवर कर रही थी, उनको पैसे दे रही थी, पहले भी इमामों को वो स्टाइपेंड दे रही थी, एक धर्म की विशेष के लिए वो चिंता कर रही थी, अब भी वो वही कर रही है, मगर ये तुष्टिकरण के माध्यम से कुछ नहीं होने वाला है, लोग अब जान चुके हैं।
क्या आप इसके लिए इलेक्शन कमीशन भी जाएँगे?
देखिए, ये हमारी जो बंगाल की यूनिट है वो इस पे चर्चा करेगी। अभी अब न्यूज आपने बताया है, उस पर हमारी पार्टी चर्चा करेगी।
Sambit ji, Sambit ji, in an interview to Times Now, Prashant Kishor has said that he will leave public life, he will Leave uh, uh, the strategy making of parties if BJP will cross double digit in Bengal. Your reaction?
See, I don't think uh, we need to reply to one Mr. Prashant Kishor. कोई आवश्यकता नहीं है उनको रिप्लाई करने के लिए, हम जमीन पे काम कर रहे हैं। धन्यवाद।